स्टार्ट करते हैं। हमारे पास जो ईयर है आज का वो है 1998, ठीक है। 95, 96, 97 कर लिया, 998 करना है अपन को। तो ancient history के क्वेश्चन ही अपन कर रहे थे, उसी सीरीज़ के अंदर फर्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे। देखो असर्शन और रीज़न वाले आपको पता है कि सबसे पहले ये होता है कि ऑप्शन ये होता है नॉर्मली कि असर्शन सही है, रीज़न भी सही है और रीज़न जो है उसका करेक्ट आंसर है, करेक्ट उसको जस्टिफाई कर रहा है। फिर असर्शन और रीज़न दोनों ही सही नहीं है, असर्शन सही है, रीज़न सही नहीं है और रीज़न सही है और असर्शन सही नहीं है। तो ये सारे ऑप्शंस पता है, इसलिए मैंने यहाँ पे पेश नहीं करे, इसको छोड़ते हैं अपन क्वेश्चंस देखते हैं। देखो सबसे पहले हमें क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि the Gandhara school of the arts bear the mark of Hellenistic influence, Hinayana form was influenced by the art. अब देखो हेलेनिस्टिक इन्फ्लुएंस किससे आया था, ये किस टाइम पे आया था? एक तो ये कुषाण के टाइम पर आया था। अ, जो आर्ट था ये किससे इन्फ्लुएंस था, ये ग्रीक से इन्फ्लुएंस था और ये कुषाणा और शाका के टाइम पर आया था, ठीक है। कुषाण स्पेशली जो कनिष्क थे उनके टाइम पे ये आर्ट ज़्यादा फल-, फलरिश हुआ था। तो ग्रीक इन्फ्लुएंस था। ग्रीक इन्फ्लुएंस यानी कि जो बुद्धा से, बुद्धा थे उनके जो, अ, क्लोथ्स थे वो बॉडी से बहुत टाइटली अटैच थे, टाइट गारमेंट्स थे उनके, उनके जो हेयर्स थे वो बहुत ज़्यादा वेवी बनाए थे और जो मस्कुलिन फॉर्म था वो बहुत ज़्यादा दिखाया गया था। तो ये सारे फीचर्स जो हैं वो बुद्ध की मूर्ति में भी आने लग गए थे। तो इस किसका इन्फ्लुएंस माना जाता है, ये ग्रीक, ग्रीक इन्फ्लुएंस माना जाता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ नोट करने की है कि इन्होंने बुद्धिस्ट, क्योंकि गंधारा आर्ट्स में किसकी मूर्तियाँ बन रही थी, बुद्धिस्ट की बन रही थी, बुद्ध भगवान की बन रही थी, तो वहाँ पर जो इन्फ्लुएंस हुआ था वो महायान हुआ था, ना कि हिनयान हुआ था। हिनयान सो आइडियल वर्कशिप, हिनयान और महायान सबको पता है ना। महायान क्या होते हैं, भगवान को मूर्ति, भगवान को, बुद्ध भगवान को एक भगवान मानते हैं, मूर्ति पूजा में विश्वास रखते हैं, लेकिन हिनयान जस्ट इनके अपोजिट होते हैं। तो ये वाली चीज़ गलत है, फर्स्ट वाला सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, A is correct and R is wrong. तो ऑप्शन इज, ऑप्शन जो भी देख लेना, ए करेक्ट है और जो बी आर है वो रॉन्ग है, ठीक है। जो भी ऑप्शन होगा हमारे पास वो देख लेना पेपर के अंदर। According to the Ashoka edicts, social harmony among the people was a more important than religious devotion. He spread ideas of equality instead of promotion of religion. ये बात एकदम सही है। उन्होंने धर्म का जो प्र-, जो उन्होंने इसका प्रचार प्रसार शुरू करा था, उन्होंने कि, वो खुद हिंदू थे, उन्होंने, उन्होंने हिंदू थे, लेकिन उन्होंने आजीविका हो गया, जैन हो गए, बुद्ध, अ, हिंदू हो गए, और जो फिर बाद में बुद्ध को बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार करने लग गए थे। लेकिन फिर भी उन्होंने किसी भी के, किसी भी रिलीजन के खिलाफ कुछ भी मतलब ऐसा नहीं करा था कि वो एंटी रिलीजियस हो गए थे। जैसे पुष्यमित्र शुंग था जो, अ, बुद्धिज़्म के एकदम अगेंस्ट हो गया था और उसने मैसेकर करा था बुद्धिज्म, बुद्धिस्ट का। तो यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, उन्होंने सबको दिया था, लेकिन उन्होंने क्या बोला था, इक्वलिटी का आइडिया फैलाया था वॉर ऑफ कलिंगा के बाद में। और जो एक बुद्ध धर्म को प्रमोट नहीं कर रहे थे, उसके अंदर अगर आप पढ़ोगे तो आपको ये चीज़ पता चलेगी, इनके धर्म की जब पॉलिसीज़ आप पढ़ोगे तो आपको ये चीज़ पता चलेगी कि बेसिकली इनका आइडिया ये नहीं था कि सिर्फ रिलीजन को ही बढ़ाया जाए, इनका आइडिया था कि लोगों में इक्वलिटी लाया जाए, कोई भूखा नहीं सोए, सबको एक इक्वल इक्वल चीज़ें मिले, सब लोगों में एकदम शांति हो, पीस रहे, लड़ाइयाँ ना हो, ये सब सारी चीज़ें थी, ठीक है। तो ये दोनों ही सही है इसका आंसर और ये इसका करेक्ट रीज़न भी है। तो हम यहाँ पे आंसर क्या टिक करेंगे हमारा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन 28 क्या बोलता है, which of the following pair are correctly match. देखो 28 29 ये पता होगा ना कि आगे से क्वेश्चन करते आ रहे हैं, तो इसी ईयर के अंदर ये 28 पे पहुंच गए।
हमसे पूछा गया इनमें से कौन सा है जो करेक्टली मैच है। देखो लोथल, लोथल सबको पता है हड़प्पन से, हड़प्पन सिविलाइजेशन के टाइम पे था, तो ये एंशिएंट डॉकयार्ड है, ये चीज़ सही है। सारनाथ, सारनाथ में बुद्ध भगवान ने सबसे पहला फर्स्ट सरमन दिया था, ये भी सही है। राजगीर जो है लॉयन कैपिटल ऑफ अशोका है, तो ये भी सही है। और नालंदा, अशोका कहाँ पे राज करता था? मगध और उस एरिया के अंदर, तो वहाँ पे राजगीर थी, ठीक है। और नालंदा, नालंदा क्या है जो बुद्धिस्ट, नालंदा बोलते हैं कि जब उसको जलाया गया था तो बुक जो, जो वो कॉलेज है वो अभी भी छः महीने तक जलता रहा था और अभी उसको बनाना वापस से शुरू कर दिया बिहार के अंदर। तो वो बुद्धिस्ट की लर्निंग सेंटर है और बहुत सारे ट्रैवलर्स ने आके वहाँ पे पढ़ाई भी करी है, जैसे कि हुनसांग हो गया, टीसांग हो गया, चाइनीज़ जो स्कॉलर्स आए थे वहाँ पे रुके हैं और उन्होंने पढ़ाई भी करी है। तो ये सारी ही चीज़ें सही है। और हमसे पूछा गया है कि सेलेक्ट द करेक्ट आंसर, तो करेक्ट आंसर में क्या हो जाएगा, one two three and four. Next देखो, अब आता है which one of the following ancient India record is the earliest royal order to preserve food grains to be utilise during the crisis in the country. देखो ये सारी दे रखी है, ये सारी की सारी मोस्टली अशोका से रिलेटेड है, सिर्फ मेहरोली पिलर जो है वो गुप्ता पीरियड से रिलेटेड है। मेहरोली पिलर जो है वो गुप्ता से है और ये सबने देखा होगा जो कुतुब मीनार के पास में, कुतुब मीनार के पास में एक आयरन पिलर दिख रहा है जिसमें अभी तक रस्ट नहीं लगी हुई है और वो अभी तक वैसा का वैसा खड़ा हुआ है, तो वो किसके टाइम पे, गुप्ता पीरियड के टाइम पे है और वो है चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम का, ठीक है, गुप्त सेकंड के टाइम का है। फिर उसके बाद हमसे यहाँ पे ये चीज़ पूछी गई है। अब देखो प्रयाग प्रशस्ति, सोहागौरा कॉपर प्लेट और Rudra pillar edicts of Ashoka, Rumini दे, रुमिनी देई पिलर एडिक्ट ऑफ अशोका, ये तीनों ही अशोका से रिलेटेड है। अब देखो सबसे पहले बात करते हैं, हमसे क्राइसिस के बारे में पूछा गया है कि कौन से पिलर, कौन से उसमें लिखा गया था, मतलब फूड क्राइसिस और इसके बारे में, तो इसका आंसर है Sohgaura copper plate. Sohgaura copper plate जो है, सोहागौरा कॉपर प्लेट के अंदर में प्री मौर्यन और प्री अशोकन के पीरियड के बारे में बात करी गई है, लेकिन स्पेशली इसमें ना फेमाइन रिलीफ के बारे में बात करी गई थी। फेम, जो फेमाइन, मैं लिख देती हूँ यहाँ पे ए का, मेरे पास जगह भी है ना, फेमाइन रिलीफ के बारे में बात करी गई थी, जो एफर्ट्स उन्होंने किए थे, फेमाइन रिलीफ एफर्ट्स किए थे, और यहाँ पे प्री ब्राह्मणी इंस्क्रिप्शन है, में लिखा गया है, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब ये रुमिनी देवी, रुमिनी देवी जो है, और ये प्राकृत में लैंग्वेज है, लैंग्वेज इसकी प्राकृत है, इंपॉर्टेंट है इसलिए ये चीज़ें बता रही हूँ। अब देखो दूसरा हमसे क्या बोला गया है, Rumini Devi, Rumini Devi pillar edict, Rumini Rumini Devi pillar edict है ना, ये इकोनॉमिक, यहाँ पे बी ऑप्शन में यहाँ पे लिख रही हूँ बी, देई इंस्क्रिप्शन, इसमें है ना economic condition of Mauryan, economic condition of of Mauryan era are found, ठीक है। और ये कहा गया है कि जब है ना अशोका लुम्बिनी गए थे ना, तो उन्होंने नहीं गए थे तो उन्होंने लैंड रेवेन्यू को, लैंड रेवेन्यू को वन सिक्स से घटाकर वन एट्थ कर दिया था, ठीक है। वन सिक्स से घटा के उन्होंने कितना कर दिया था, वन एट लैंड रेवेन्यू को अशोका ने, जब उन्होंने लुम्बिनी की यात्रा की थी। तो ये किसमें कहा गया है, रुमनी देई पिलर के अंदर। तो ये चीज़ हो गई हमारी। अब प्रयाग प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति तो सबको पता है ये चीज़ कहाँ पर है, प्रयाग, प्रयागराज के अंदर है, जो कि, जो कि कहाँ पर है, कौशाम्बी, मैं इसको ऐसे लिख देती हूँ यहाँ पे, कौशाम्बी के अंदर है। और अकबर, अकबर इसको कहाँ पे लेकर आ गया था, अकबर इसको लेकर आ गया था प्रयाग में, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई, चारों ऑप्शन हो गए। और फूड क्राइसिस के बारे में किसमें पूछा गया, बोला गया था, फेमाइन रिलीफ के बारे में, तो यानी फूड क्राइसिस यानी फेमाइन रिलीफ, तो यहाँ पे होगा सोहागौरा कॉपर प्लेट, रुमिनी देवी दई पिलर एडिक्ट में ये इकोनॉमिक कंडीशन दे रखी है। और यहाँ पे बोला गया कि अशोका ने जब लुम्बिनी की यात्रा करी थी तो उसने लैंड रेवेन्यू वन सिक्स से घटा के वन एट कर दिया था। प्रयाग प्रशस्ति अकबर लेकर आ गया था प्रयाग में, कौशाम्बी में थी। और मेहरौली का जो पिलर कुतुब मीनार के पास में लगा हुआ है उसमें कभी भी जंग नहीं लगी हुई, वो गुप्ता पीरियड का और वो चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम का है। तो ये मैंने सारे ऑप्शन करा दिए हैं आपको। अब आगे चलते हैं, ट्वेंटी नाइन थर्टी क्वेश्चन देखते हैं। The concept of the eight fold path forms the theme of, eight fold path का जो थीम है वो कौन बनाता है, तो इसका आंसर है धर्मचक्र परिवर्तना, ऑप्शन डी है। धर्मचक्र परिवर्तना में उन्होंने फर्स्ट सरमन दिया था, इसका मतलब होता है sermon to the to turning the wheel of law. तो धर्मचक्र परिवर्तन में उन्होंने सबसे पहले सरमन दिया था ताकि लोगों को अब चेतना वगैरह ला सकें, तो वो उस चीज़ का आंसर हो जाएगा ये। अब यहाँ पे दो चीज़ें और देख लो, ये महापरिनिर्वाण सूत्रा तो हमें पता है, सूत्रा तो हमें पता है, दीपा दीपावंसा और दिव्यवदना, इन दोनों चीज़ क्या होती है, ये है ना दीपावंसा जो है ये हिस्ट्री है, कहाँ की, श्रीलंका की, वहाँ की बुक है ये श्रीलंका, ठीक है, बुद्धिस्ट स्कॉलर ने लिखी थी। और ये, ये दिव्यवदन जो है बुद्धिस्ट नैरेटिव है जिसके अंदर थर्टी सिक्स है और ये नन्स वगैरह पुराने टाइम पे लिखी गई है, बहुत सारे लोगों द्वारा कंपाइल करी गई है, शायद इसके अंदर थर्टी सिक्स नैरेटिव्स हैं टोटल, ठीक है।
यानी उनके बारे में, उनकी लाइफ के बारे में ये चीज़ें लिखी गई है। सारी बुद्ध से ही रिलेटेड है, लेकिन concept of eight fold path किसमें कहा गया है? धर्मचक्र परिवर्तना में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे, ये आपको एक मैप दे रखा है, है ना। अब ये पूछा, देखो ये यहाँ से रेन है, ये यहाँ से कौन सा रेन, अगर आप लोगों को अखंड भारत, ये अखंड भारत से भी ज़्यादा, मतलब अगर ये वाला जो अब यहाँ से ये चीज़ टूट गई है, यहाँ से ना ये कश्मीर, ये तो हमारे पास है, लेकिन यहाँ पे पाकिस्तान और अफगानिस्तान, तो उस टाइम पे अफगानिस्तान भी इंडिया के अंदर आता था, मतलब अपने पार्ट में आता था, और ये वाला पार्ट भी आता था, और ये वाला पार्ट तो अभी डिस्कवर नहीं हुआ था, और हमारा ये अब पूरा हो चुका है ना। तो ये वाला जो पार्ट है ये किसके रेन के टाइम पर है? तो ये वाला जो पार्ट था ये है Kanishka, Kanishka at the time of his death. फिर पूछा है Samudragupta after the close of his South India campaign. फिर पूछा है Ashoka, Ashoka towards the close of his reign, और emperor of the Thaneshwar of the, ये जो गलत है। देखो ये जो है ना Ashoka towards the close of reign, Ashoka जो था ना, अशोका ने इतना ज़्यादा अपना कॉन्कर कर लिया था, ये पूरा उस टाइम पे ये जो था ये अशोका का था, ठीक है, इतना एरिया अशोका रूल करता था। तो ये चीज़, इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, many of the Greek Kushan and the Shaka embrace Hinduism Buddhism rather than Hinduism because, बहुत सारे लोग थे जो ग्रीक थे, कुषाण थे, शाक थे, उन्होंने बुद्धिज्म को अपनाया था, हिंदुइज्म को क्यों नहीं अपनाया था? ये सबको पता है कि है ना, बुद्धिज्म वाज एन असेंडेंट, ये तो बिल्कुल गलत है। They were renounce the policy of the war and violence, नहीं, कुषाण ग्रीक्स वगैरह ने लड़ाई करना नहीं छोड़ा था। Caste ridden Hinduism did not attract them, ये बात एकदम सही है, क्योंकि जो वहाँ पे कास्ट सिस्टम चल रहा था हिंदुइज्म में, बुद्धिज्म का जन्म भी तो इसीलिए हुआ था क्योंकि हिंदू में, हिंदुइज्म में उस टाइम पे बहुत ज़्यादा कर्मकांड और ये सब चीज़ें आ गई थी। तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए बुद्धिज़्म का जन्म हुआ और बुद्धिज़्म जो था वो एकदम इनसे अलग था। लेकिन बाद में भी बुद्धिज़्म में भी तांत्रिज्म और ये सब आने लग गया, तो बुद्ध भी डिक्लाइन होने लग गया था। और बुद्धिज़्म प्रोवाइड ईजियर एक्सेस ऐसा कुछ भी नहीं है, हिंदुइज्म ज़्यादा प्रोवाइड करता है क्योंकि हिंदुइज्म ज़्यादा वहाँ पे थे उस टाइम पर, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? C. The Ashokan major pillar edicts which tells about the Sangam period king Sangam kingdom include rock edicts. The Ashokan major pillar, major rock edicts which tell us about the Sangam kingdom include rock edicts. ऐसा कौन सा रॉक एडिक्ट है जो बताता है संगम किंगडम के बारे में? तो देखो इसका सबसे इसका आंसर है सेकंड और एट्थ। सेकंड जो किंगडम्स है ना वो बताता है यहाँ पे इसको चोलास, पांड्यास, सत्यपुत्र पुत्र और केरला पुत्रा, केरला पुत्रा, चोलास पुत्रा, ठीक है, किंगडम ऑफ साउथ इंडिया। और जो इसके पास एट्थ वाला है ना, एट्थ बताता है चोलाज और पांड्यास का, Cholas and Pandyas of South India, Cholas and Pandyas of South India. तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? सी।
ठीक है, एक और चीज़ बताती हूँ। देखो अशोक का नेम, ये अपन ने पहले भी क्वेश्चन करा था, अशोक का नेम किस में मिला है? अशोक का नेम किस में मिला है? मस्की। मस्की कहाँ पर है? कौन सा पिलर, कौन से इंस्क्रिप्शन में मस्की है? कर्नाटका के अंदर, ठीक है, यहाँ पे मिला है। दूसरा बात, अशोक का नेम और कहाँ कहाँ पे मिला है? एक तो मस्की के अंदर मिला है, दूसरा मिला है ब्रह्मगिरी, ब्रह्मगिरी, तीसरा मिला है इनका गुर्जरा एमपी, ये कर्नाटका में ही है, और फोर्थ मिला है नेटूर आंध्र प्रदेश में, ठीक है। इन चारों में नॉर्मली अशोका का नेम है, ये चीज़ एक बार कंफर्म कर लेना, बट ये मेरे नोट्स में कहीं लिखी भी थी तो मतलब मैंने कहीं से देखा होगा। और दूसरी बात यह है कि जो बाकी वाले जो पिलर्स थे ना, उसके अंदर उनका प्रियदर्शी नाम लिखा हुआ है, जो गॉड को बहुत प्रिय हो, देव नाम प्रिया और प्रियदर्शी नाम से लिखा गया है उनका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which what is the correct chronological order in which the following appear in India. ऐसा कौन सा टाइम है जो, ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। देखो सिंपल क्यों है, एक और चीज़ बताती हूँ। देखो गोल्ड कॉइन सबसे पहले कहाँ आए थे? इंडो ग्रीक टाइम पे उन्होंने सबसे पहले इशू करे थे, ठीक है। पंचमार्क कॉइन्स कब आते हैं? महाजनपद टाइम पर आए थे, महाजनपद टाइम पर आए थे। अर्बन कल्चर कब आया था? इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर आया था। इंडस आईवी लिख देती हूँ, इंडस वैली सिविलाइजेशन। और आयरन प्लग क्या हुआ था? इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर ब्रॉन्ज आया था, ब्रॉन्ज यानी कॉपर, फिर धीरे धीरे बनते बनते महाजनपद और इनके वैदिक पीरियड जब आया था तब यहाँ पे ये आ गया था, आयरन प्लग आ गया था। मतलब जो खेती करने में काम जो आता है ना, ऐसे हल हल जो होता है वो चीज़ आयरन से यूज़ होने लग गया था। तो ये इसके हिसाब से आप इसको अरेंज करेंगे, इसके हिसाब से अपन अरेंज करेंगे तो सबसे पहले फोर्थ आएगा, फोर्थ आएगा तो ये दोनों ऑप्शन गए, फोर्थ आएगा थ्री आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद two, two punch mark coin Mahajanapada पहले आए थे, महाजनपद पहले आए थे, फिर इंडो ग्रीक किंगडम आया था। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? डी। तो आंसर हो जाएगा फोर थ्री टू और वन। तो यहाँ पर हमारे ये वाला जो ईयर है ये भी खत्म होता है। आगे अपन करेंगे नेक्स्ट ईयर और ये इसको यहीं पर खत्म करते हैं। Thank you and have a nice day.